OnlyIAS और आज हम शुरू करने वाले अपने हिस्ट्री सीरीज़ का तीसरा वीडियो जो कि है Prehistoric India. तो सबसे पहले बात कि हम इसमें कौन से टॉपिक्स कवर करेंगे। इसमें तीन टॉपिक्स हम ट्राई करेंगे ख़त्म करने का, geographical setting of India, stone age और पैलियोलिथिक एज। ये तीनों हिस्टोरिकली इम्पोर्ट प्रीलिम्स के हिसाब से इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये टर्म्स थोड़े मुश्किल होते हैं याद करने के लिए, तो हम कोशिश करेंगे जल्दी से जल्दी इन तीनों को ख़त्म किया जाए। Let's move ahead. और ये हमारा तीसरा लेक्चर है और मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप बाकी के तीनों दोनों वीडियोस भी आपने कवर कर लिए होंगे, क्योंकि इससे आगे इसका पूरे तरह से फ़ायदा उठाने के लिए इंपॉर्टेंट है कि आप पहले वाले भी वीडियोस ध्यान से देख लें। और हाँ, खास बात, कई लोग पूछ रहे थे कि सोर्स क्या होगा रेफरेंस के लिए, तो अगर आप Ancient History कवर करना चाहते हैं तो बेस्ट सोर्स है कि आप old N C R T R S Sharma पढ़ें, या फिर आप न्यू एन सी आर टी भी पढ़ेंगे तो भी काम चलेगा, but old one is best. R S Sharma की आती है जो अब ओरिएंट ब्लैक स्वान की बुक में भी आती है। और अगर आप वो नहीं पढ़ पाते हैं या फिर न्यू वाला ही पढ़ रहे हैं तो इस वीडियो के साथ काफ़ी काफ़ी इस वीडियो के साथ, क्योंकि हमने सब कुछ कवर किया है इसमें, और जो एक दो पॉइंट छूट रहे हैं एन सी आर टी से बाहर के वो भी हमने कवर करने की कोशिश की है। और कोस्ट बेनिफिट रेशियो हमेशा ध्यान में रखिए कि आपको कितना पढ़ने में कितने नंबर मिलेंगे, तो इस हिसाब से पढ़िए। और रेफरेंस इसका है R S Sharma old N C R T. So let's start. हमारा पहला टॉपिक जो कि है geographical setting of India. Geographical setting of India मतलब हम हिस्ट्री में जोग्राफिकल सेटिंग क्यों पढ़ रहे हैं। अब जब भी आप Ancient India की बात करेंगे तो इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट फेज है कि आपकी जोग्राफी कैसी है, उसी हिसाब से आपका हिस्ट्री बनती है। तो आज हमें पता लगेगा कि जोग्राफी से हिस्ट्री का क्या संबंध है। देखिए, जोग्राफी की वजह से आपको क्या क्या पता चलता है कि जोग्राफी की वजह से आप इंडिया का नाम भी इंडिया की जोग्राफी की वजह से, कल्चर इंडिया की जोग्राफी की वजह से, history, influence, economy, geography, trade, सब कुछ इंडिया की जोग्राफिकल सेटिंग की वजह से ही है। कैसे? देखिए, इंडिया की जो लोकेशन है, जैसे इंडिया के इधर अगर let's say Himalaya अगर है तो यहाँ पर आपके हिमालय के अगर पहाड़ हैं तो पीछे चाइना वगैरह है, तो ये आपको एक फ्रंटियर देता है बचाने के लिए। सॉरी, मैं ड्रॉ नहीं कर पाऊँगा, आई थिंक लेट्स मेक कि ये आपका इंडिया का हेड है, let's say टूटा फूटा जो भी है, पीछे का रीजन बहुत कुछ डिटरमाइन करता है जो हम आगे कवर करेंगे। और कल्चर, कल्चर किस तरह से कई तरह के लोग आ पाते हैं, कैसा आपका जोग्राफी का, अगर आप, आप किसी आइलैंड पे हो, ठीक है, तो वहाँ पर बहुत मुश्किल है लोगों का आना, तो वहाँ आइसोलेटेड सोसाइटी होती है उस द्वीप पर। मगर इंडिया जैसे एरिया में जहाँ लैंड भी है, समुद्र भी है, तो कई सारे कल्चर्स आके मिलते हैं, इसलिए हमें एक होलिस्टिक कल्चर मिलता है, जिसने हमने उस दिन बात करी सैलेड बॉल, मतलब एक थाली की तरह कल्चर। हिस्ट्री हमारी काफ़ी रिच है इस वजह से, इन्फ्लुएंसेस काफ़ी ज़्यादा होता है वर्ल्ड पे, क्योंकि आपकी जोग्राफिकल पोजीशन ऐसी है। लॉर्ड कर्जन का एक फेमस कोट है, India has a geographical position which makes which forces it to play a very great role in the history of the world. कि भारत के जो जोग्राफिकल जगह है वो भारत को फोर्स करता है ऐतिहासिक रूप से कि इंडिया को दुनिया में, इतिहास में आगे वाले आने वाले जो कहते हैं स्वर्णिम काल में भारत को एक बड़ा रोल निभाना ही पड़ेगा, क्योंकि भारत की पोजीशन ऐसी है जोग्राफिकली दुनिया में, भौगोलिक स्थिति जिसे कहते हैं। सो let's start. तो सबसे पहली बात हम देखते हैं जोग्राफिकल स्थिति में हम क्या ऑब्जर्व करते हैं। ये देखिए, ये आपका इंडिया, इंडिया है, यहाँ कुरु पंचाल मतलब वैदिक टाइम का इसमें वो मैप है ये। तो आप देखिए यहाँ पे ये आपका हिमालयाज़, ठीक है, ये हिमालयाज़ है और इधर करता है पीछे अफगानिस्तान का एरिया है। तो एक बार आप गौर से इसको देख लीजिए, इसकी वजह से क्या ये एरिया आपका आइसोलेटेड है, यहाँ की जो ठंडी ठंडी हवाएं आती हैं इनसे।
और ये एरिया भी यहाँ आपको बचाता है इधर के प्रकोप से, सेंट्रल एशिया का जो है। और आपको एक फ्रंटियर मिलता है, एक सब कॉन्टिनेंट पर नीचे आपका समुंदर है यहाँ पर, तो ये भी आपको सेफ्टी प्रोवाइड करता है। कोई इन्वेजन, कोई हमला नहीं हो सकता था बाहर से ईजिली। जैसे जर्मनी को माना जाता है वर्ल्ड वॉर वन में जर्मनी हरदम फ्रांस के ऊपर चढ़ा रहता था वर्ल्ड वॉर टू में, या ऐतिहासिकली हरदम लड़ते रहे वो लोग, क्योंकि यूरोप का सपाट एरिया था। वहीं इंग्लैंड जो कि एक द्वीप पर था, यूके जो कि थोड़ा हटा हुआ यूरोप से, तो हमेशा सेफ रहा और वहाँ इसलिए इंडस्ट्रियलाइजेशन सबसे पहले हुई। तो ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ की जोग्राफिकल लोकेशन हमारी ऐसी थी कि हम अटैक से बचे रहते थे हिस्टोरिकली। फिर बाद में ऑफकोर्स कुछ पासेस हैं यहाँ पर, जैसे बोलन पास, खैबर पास, जहाँ से लोग आके हमला करते रहे। बट ओवरऑल जो हम कहेंगे कि ये ज्योग्राफी हम ध्यान में रखिए, मैप का वैसे ये आपको याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं। अब सबसे पहली बात है इंडिया का नाम, जो हमें कवर करना नाम। तो भाई साहब ये जो आप फोटोज़ देख रहे हैं इन सबको ध्यान से देखिए। इंडिया का नाम अगर जो है, कई लोग, कुछ लोगों को डाउट भी हुआ था कि आ, इंडिया का नाम ग्रीक्स, रोमन्स या किसने पहले दिया, अरब्स ने दिया। तो देखिए चार लोग हैं, इन सबको ध्यान से देखिए। ये भाई साहब है प्रिंस ऑफ पर्शिया, मतलब ये है पर्शियन, मतलब कि हमारे ईरानी ऑलमोस्ट। ये है हमारा हरक्यूलिस जो कि ग्रीक देवता है। वैसे तो जॉन जैनसम हमारे रॉक हैं, पर ये फिल्म इनकी हरक्यूलिस जिसमें ग्रीक गॉड था हरक्यूलिस, उनका रोल उन्होंने निभाने की कोशिश की है। और ये हमारे पाणिनि द ग्रेट मैथमेटिशियन, और ये हैं हमारे बाबा रामदेव जिन्होंने कंपनी खोली है पतंजलि। तो इन सब का रोल है इंडिया के नाम में, इन व्यक्तियों का नहीं, इनका तो बिल्कुल नहीं ना इनका, पर ये जहाँ से आते हैं उसका रोल है, पर्शिया का, ग्रीस का, हाँ इनका रोल है पाणिनि जी का। और इनकी कंपनी जो है पतंजलि, जिनके नाम पर है, उनका भी रोल है नामकरण में। अब कैसे है, बस अब ये फोटो याद रखिए, आपको जल्दी से याद हो जाएगा क्या है। Prince of Persia, Hercules, Panini और रामदेव। तो स्टार्ट करते हैं। पहली बात भरतवर्ष, जो हमारा मेन इंपॉर्टेंट नाम है, भारतवर्ष कहाँ से आया? हम भरत भरत भरतवंशियों की धरती है, इसलिए हमारा नाम भारतवर्ष है। तो ये आपको मैंने पिछले लेक्चर में बताया था। पर इंडिया जो आपका नया लेटेस्ट नाम है, सबसे पहले कहाँ से आया था? पहले पर्शियंस ने इस रीजन को नाम दिया था, याद रखिए ये रहा आपका प्रिंस ऑफ पर्शिया, सबसे पहले इसके लोगों ने हमें नाम दिया था इंडिया। कैसे? क्योंकि जो रीजन जिसको सिंधु नदी पानी देती थी, जो रीजन था जिसको सिंधु नदी जो है थी आपकी, सब सिंधु भी कहते हैं ना, सात नदियाँ होती थी। सात नदियों में सरस्वती थी, गंगा, यमुना और पांच पांच स्ट्रीम सरस्वती की होती थी। ये रही five streams of Saraswati along with Ganga Yamuna. तो इस सात हो गए आपकी सात नदियाँ जहाँ जिस ज़मीन को पानी देती थी वो लोग सिंधु कहते थे, और सिंधु को सब सिंधु, वहीं से इंडिया वाला आपका नाम चला था। सबसे पहले पर्शियंस ने स्टार्ट किया था। और इसका पता कहाँ से चलता है? सब सिंधु जो पहले इंडिया को कहते थे ये लोग, सब सिंधु, ये रहा। इसका पता चलता है जैन अवस्था से। जैन अवस्था मतलब पारसियों की सबसे प्रमुख किताब है। कहा जाता है कि ये भी संस्कृत का सबसे पुराना टेक्स्ट है। ये थोड़ा कंट्रोवर्शियल है, कई लोग कहते हैं कि संस्कृत नहीं है, कई जगह कई सोर्सेज में संस्कृत लिखा हुआ है। तो जैन अवस्था पारसीज का सबसे पुराना टेक्स्ट है और इसमें मेंशन है सब सिंधु, हमें ना बुलाया गया, पर्शियंस को कहा जाता है, पहले हमें इंडिया का नाम दिया। फिर ग्रीक लोग जो थे, ये भाई हमारे हरक्यूलिस के जो परिवार वाले थे, ये क्या करते थे, सिंधु को इंडोस कहते थे, तो इन्होंने सिंधु को इंडोस बोलना सीख लिया इनसे, पर्शियन से, ठीक है। तो और इन्होंने क्या कहना शुरू किया कि जो भी, जो इनका महान वो था हिस्टोरियन हेरोडोटस, इसने कहा था कि इंडोस जो होते हैं, जो पर्शियन एम्पायर का बाहर वाला एरिया है, मतलब आप ईरान का जो मैप में एरिया देख रहे हैं ना, इनका मानना था कि ये जो आपका ये एरिया है, मतलब से ईरान यहाँ होगा पीछे कहीं, ठीक है। तो ये कहते थे इसका जहाँ ख़त्म होता है वो इंडोस है, मतलब इंडस नदी के आसपास का। तो बाद में इन्होंने क्या किया, ग्रीक्स इसको इंडोस कहने लग गए, और इसी के चक्कर में बाद में ये लोग ग्रीक्स और रोमन्स तो हमेशा एक ही जैसे तो होते थे अड़ोस पड़ोस में, तो उन्होंने उस पूरे एरिया को ही इंडोस कहना शुरू कर दिया, जहाँ से इंडिया नाम बन के आया, ठीक है। और चाइनीज़ हमें कहते थे टिंचू या फिर चुआंटू, ठीक है। हिंदू हमेशा हम, हर हमारा नाम पर्शियन में पड़ा था, ठीक है, जिसे हिंदुस्तान भी कहा जाता है। और होडू हेब्रू में, हेब्रू कहाँ चलती है भाई, अभी इसराइल में, तो हेब्रू यहूदियों का है यानी जीयूज़ का। तो आप याद रखिए इसको याद करने का बेस्ट तरीका ये आपको नाम याद होना चाहिए। और हाँ, एक ये दो भाई साहब छूट गए, सॉरी, ये जो पाणिनि है इन्होंने भी इंडिया को आ, शायद आर्यव्रत कहा था सबसे पहले, पतंजलि ने सबसे पहले आर्यव्रत कहा था। हाँ, आ, ये आर्यव्रत सबसे पहले पतंजलि ने कहा था इंडिया को। तो अपने रामदेव बाबा की जो कंपनी है वहाँ से आप आर्यव्रत को जोड़ लीजिए। और पुराण ने कहा था हमें भारतवर्ष, और पाणिनि ने सबसे पहले कहा था हमें कि पाणिनि की भी टेक्स्ट में पता चलता है कि उन्होंने भारतवर्ष उसको कहा है। तो याद रखिए, सब सिंधु इनकी किताबों से पता चला, इन्होंने हमें इंडू हिंदू वाला यहाँ से नाम आया। ये कहते थे कि इनकी एम्पायर जहाँ ख़त्म होती है उसके बाद जो एरिया वो इंदूज़ है, तो वहाँ से इंडिया आया। और ये ये है ये रामदेव जी के पतंजलि में जो जो असली पतंजलि थे उन्होंने अपनी इंडिया का नाम दिया था आर्यव्रत, और ये पाणिनि यहाँ से भारतवर्ष भी नाम आया था। हाँ, और एक बात और है कि आर्य आर्यव्रत ये रहा, आर्यव्रत पतंजलि के समय में नाम था, भारतवर्ष पुराण में भी कहा गया था। और भरत हमने बताई है ऋग्वेदा के समय में उस एक समुदाय या फिर एक जो ट्राइब थी जिसके वंशजों को कहा गया गया। मनुस्मृति और और भगवत पुराण में भी भारतवर्ष के नाम से इसे कहा गया। भारतवर्ष मतलब वो वो वह भूमि जहाँ पर भगवान खुद निवास करते हैं, जो भगवानों के लिए। तो ये आपका नाम का हो गया कहानी। आगे बढ़ते हैं। अब जोग्राफिकल एक्सटेंट क्या है, इसमें आगे की बात तीन पॉइंट इंडिया की जो बेसिक जोग्राफिकल एक्सटेंट हिस्टोरिकली ऐतिहासिक रूप से माना जाता है कि भारत की जो भौगोलिक स्थिति है इसको तीन में भागा जाता है, बांटा जाता है, हिमालय, इंडो गैंगटिक और ब्रह्मपुत्र प्लेन, या फिर और तीसरा डेक्कन प्लेट्यू। तो इसलिए क्यों बांटते हैं, क्योंकि तीनों की जो जो अब ज्योग्राफी में पढ़ेंगे तीनों की फिजिकलिटी अलग अलग है और तीनों डिस्टिंक्ट है एक दूसरे से, इसलिए इस भाग में बांटा जाता है। सबसे पहले देखते हैं इंपॉर्टेंट हिमालय, जो सबसे पहला वाला है। तो हिमालय देखिए, ये आपके यहाँ से यहाँ से अब लेट्स से हिमालय पूरा कवर किए हुए आपको यहाँ से लेके यहाँ तक। हिमालय ऑब्वियसली बहुत इंपॉर्टेंट है, जो मैंने पहले ही बोला। ये हिमालय हो गया आपका, ये रहा आपका डेक्कन का जोन, ठीक है, ये आपका वो गंगा ब्रह्मपुत्र प्लेन्स, ये आपका ऊपर वाला हिमालय, गंगा ब्रह्मपुत्र प्लेन, ये नंबर वन, ये नंबर टू, ये आपका डेक्कन हो गया नंबर थ्री। तीनों की ज्योग्राफी देखिए अलग अलग है। सफ़ेद हरा और ये हल्का भूरा कलर का डेक्कन। तो आप इसको याद रखिएगा कि तीन है। और हिमालय का क्या इंपॉर्टेंस है पता ही होना चाहिए आपको कि हमें आर्कटिक विंड्स जो आते हैं साइबेरिया से उससे बचाता है, इन्वेजन बचाता है नॉर्थ से। पर सुलेमान माउंटेन रेंज है, सुलेमान माउंटेन रेंज यहाँ इधर पड़ती है इस रीजन में कहीं पर, ठीक है। यहाँ से बार बार इन्वेजन होता था क्योंकि यहाँ पर दो तीन पास है, खैबर पास तो और आ, मुझे याद खैबर और ये बोलन पास दोनों हैं, तो वहाँ से इन्वेजन हो जाती थी बोलन पास जहाँ से ट्रेड भी होता था पर बाद में अटैक भी होता था। खैबर गोमल पास है और बोलन पास जहाँ से ट्रेड होता था, तीन पासेस याद कर लीजिएगा। ज्योग्राफी में से आपको कवर करना ही पड़ेगा, तो ये बेसिक है। अब आगे बढ़ते हैं, ज्योग्राफिकल एक्सटेंट में एक और पॉइंट आता है कि यहाँ पर एक और चीज़ देखने वाली, ये जो आपकी फोटो है लेटर वैदिक पीरियड के रूलिंग टाइम की फोटो है, उतना ही ध्यान नहीं रखना है आपको मैप में क्या क्या, बस ये देखिए लेटर वैदिक पीरियड में अंपायर कहाँ कहाँ से थी, ये एरिया कवर था आपका, ठीक है। गौर से देखिए यहाँ पर आपका साम्राज्य था बड़ा वाला। अब गौर फरमाइए जो मौर्य जो साम्राज्य था वो भी इसी एरिया में था ऑलमोस्ट, ठीक है। और लेटर वैदिक भी यहीं है, मौर्य भी यहीं है और गुप्ता अंपायर भी यहीं थी और हर्षवर्धन की अंपायर भी लगभग यहीं थी, नर्मदा के पास थे यहाँ तक इस एरिया में। आखिर यहीं पर क्यों होता था सब कुछ, ठीक है, क्योंकि यहाँ हिमालय एक बैरियर देता था, यहाँ पर आपको रिसोर्सेज मिलते थे, यहाँ पर आपकी नदियाँ थीं, प्लेन्स था, ठीक है। राजस्थान की भूमि जो थी वो थोड़ी खुरदरी मानी जाती थी, इसलिए वहाँ पे जीना थोड़ा मुश्किल हुआ करता था, मतलब खुदाई वुदाई करना मुश्किल था। यहाँ पे आपको रिसोर्सेज थे झारखंड बिहार में, और ऊपर प्लेन्स थे, पहाड़ों का पानी नदियाँ मिलता था, तो यहाँ सबसे बड़ी बड़ी एम्पायर इसी रीजन में इसलिए शुरू में पैदा हुए थे। तो ज्योग्राफी की वजह से आपकी हिस्ट्री पे कितना बड़ा असर पड़ा ये दिखता है यहाँ से। आगे देखते हैं यही जो कन्नौज ट्रायंगल है, कन्नौज ट्रायंगल जो आप साउथ की हिस्ट्री में पढ़ेंगे, यहाँ पर बार बार युद्ध होता था किसके किसी में, राष्ट्रकूटास के बीच में, पालास के बीच में और गुर्जारा प्रतिहारास के बीच में, जब उनकी हर्षवर्धन की मौत के बाद। तो यहाँ भी हिस्ट्री बहुत बड़ा रोल प्ले करती थी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर पानी था और वो प्लेन काफ़ी फर्टाइल थी, इसलिए वहाँ पे हमेशा जंग लड़ी जाती थी। तीन रैंडम मैप डाले हैं मैंने, ये रैंडम मैप ये आपका है, जैसे अवंती कोशाला जब महाजनपद थे, सारे महाजनपद यहीं थे, जो आपके यहाँ से स्टार्ट होते थे कुरुशे और यहाँ कलिंग तक जाते थे आपके, जो कि मेन आपका महाजनपद जो मगध या वैशाली थे, सारे बिहार के रीजन में आते थे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर गंगा थी, गंगा यमुना दोआब था और सब सिंधु की पांच नदियों का जो कहते हैं ना सरस्वती बहती थी, तो यहाँ इस रीजन को सबसे ज़्यादा वो संपदा प्रदान करती थी, इसलिए यहाँ सबसे ज़्यादा एक्सटेंशन था। ये पॉइंट मेंस के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है और आगे भी आपको मदद मिलेगी प्रीलिम्स के क्वेश्चंस करने में कि आपसे पूछा जाएगा कि आखिर क्यों यहाँ पर था, क्योंकि यहाँ पे सब सिंधु थी और रिसोर्सेज था, सब कुछ था यहीं पे इसी रीजन में, इसलिए यहाँ पे ज़्यादा सभ्यताएँ या फिर ज़्यादा जो महान साम्राज्य हुए भारत के वो यहीं पर हुए। आगे बढ़ते हैं। अब नेचुरल रिसोर्सेज वेस्टर्न एरियाज़ में ही क्यों होते हैं, अब बताइए, या फिर पहले वहीं क्यों बने, वेस्टर्न एरियाज़ में ही क्यों बने, क्यों बने आपको पता होना चाहिए, क्योंकि वहाँ का ट्रेन ऐसा है कि ज़मीन, रेनफॉल एक सेट था कि इतना रेनफॉल होगा, फॉरेस्ट साफ़ करने में आसानी होती थी।
यमुना की दोआब की क्या इंपॉर्टेंस है, क्यों मोस्ट कोवेटेड और मोस्ट कंटेस्टेड एरिया था ये, हमने पीछे बताइए। आप इस पर खुद से भी थोड़ा काम करिए, आप लिखिए इसको सेक्शन में कि क्यों ये दोआब मोस्ट कोवेटेड था और कंटेस्टेड एरिया क्यों था। दो चार पॉइंट्स ये हो जाएंगे, दो चार पॉइंट्स ये हो जाएंगे, तो इससे आपका ज्योग्राफिकल एक्सटेंट का एक में इसका क्वेश्चन तैयार हो जाएगा, अगर आएगा तो कुछ पॉइंट्स मिल जाएंगे। Rivers were the artery of commerce and communication, why? नदियाँ जो थी आपके व्यापार के लिए धमनियों का काम क्यों करती थी, अब आपको पता होना थी, क्योंकि यहाँ पर गौर से देखिए जो आपका नक्शा है यहाँ कितनी नदियाँ थी, गंगा यमुना सारी यहाँ पे फ्लो करती है। ज्योग्राफी जब आप पढ़ेंगे तो पता लगेगा यहाँ आपकी इंडस ये ऊपर से आ रही है, ये यहाँ से यहाँ तक जा रही है, तो अंपायर पूरा कनेक्टेड था इनसे। तो अब आप मुझे बताइए जब यहाँ बह रही हैं और तो आपके पास रेलवे लाइन तो थी नहीं, और से भी मतलब ऐसी तो नहीं थी जैसी आज है, तो ऑफकोर्स वही धमनियाँ होंगी आपकी ट्रेड की। फिर यहाँ से आप मूव कर सकते थे, पोर्ट यहाँ था आपका, यहाँ से आप ईरान जाते या फिर पर्शिया जाते, या फिर नीचे जब बाद में ट्रेड कटक से स्टार्ट हुआ जब ग्रीक वगैरह आए, या फिर यहाँ सेल्यूकस ने भी अटैक जब इधर से किया था, तो वो सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। अलेक्जेंडर का अटैक तो क्यों था ऐसा, इसमें आप अपनी मेहनत थोड़ी करिए, मुझे कुछ पॉइंट बताइए आप कि क्यों होगा। ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कलिंग जो कि कोस्टल बैंड में उड़ीसा का था, वो महानदी और गोदावरी के बीच में था। खैर ये तो ऐसे पॉइंट है, हिस्टोरिकली वो इंपॉर्टेंट है। कलिंग की एक महाजनपद वहाँ भी थी जिसमें अशोक का फिर आपको फेमस पता है वो लड़ाई थी आखिरी, जिसके बाद उन्होंने धम्म बौद्ध धर्म अपना लिया था और हिंसा को त्याग दिया था। अब कॉपर माइंस बिहार में थी, खेतरी माइंस राजस्थान में थी जहाँ पे कॉपर मिलता था। पर ख़ास बात है कि हमारे में क्या था कि कभी ब्रॉन्ज एज नहीं आई, क्योंकि हमारे में कभी टीन बना ही नहीं, ठीक है, क्योंकि टीन नहीं था, सॉरी टीन नहीं मिलता था, टीन नहीं था, तो इस वजह से ब्रॉन्ज एज नहीं आई। ब्रॉन्ज एज में आपको क्या चाहिए, मिक्स करेंगे इन दोनों को तब तो आपका ब्रॉन्ज बनेगा, कांसा, कांसा, इसलिए कांसा युग भारत में कभी नहीं आया। कहा जाता है कि हड़प्पा के टाइम में थोड़ा बहुत टिन लेते थे राजस्थान से, लेकिन ज़्यादा ज़्यादा उनका अफगानिस्तान ज़्यादा, इसलिए उस टाइम में थोड़े बहुत ब्रॉन्ज के आपको चीज़ें मिलती हैं। पर इंडिया में, दुनिया में ना ब्रॉन्ज युग आया था, कांसा युग भारत में कभी आया ही नहीं इस चक्कर में, क्योंकि थोड़ा बहुत जो भी था कॉपर था और टिन था ही नहीं कहीं आसपास, जो था वो सारे हड़प्पा वाले शायद ख़त्म करके जा चुके थे। आयरन और ढेर सारे हैं बिहार में, आपको पता, ये बिहार में है, उड़ीसा में है, फिर साउथ में है, ऊपर कश्मीर में भी एंथ्रासाइट है जो अभी तक निकाला नहीं गया, बट ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये था। इसलिए हमारे पास आयरन एज हमारी थी, हथियार थे, या फिर आर्यंस के बाद आने के बाद स्टार्ट हुई। तो यहाँ भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट पता चलता है कि इंडिया में ब्रॉन्ज एज क्यों नहीं आई, क्योंकि टिन नहीं था, टिन नहीं था, कॉपर तो था, कॉपर कहाँ पर था, खेतरी माइंस में था, बिहार में था, राजस्थान में था, कई सारी कॉपर की खान है, बट टिन की कोई खान थी थो, जो थोड़ा सा था कहा जाता है पॉसिबली, क्योंकि Ancient History है तो हर चीज़ पॉसिबली, आपको कोई चीज़ कंफर्म पता नहीं, राजस्थान में ख़त्म करी थी उन्होंने। आगे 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 आते हैं, हम अपना रिवीजन टाइम करते हैं। तो जो हमने पढ़ा, सबसे पहले इंडिया का टर्म किसने दिया था इंडिया को, याद कीजिए, पर्शियंस।
ओके, और वैसे एक तरह से पर्शियन है और आपको ध्यान रखना पड़ेगा टर्म क्या अगर आप इंडिया की बात करें, इंडोस पहले ग्रीक ने दिया था, पर उन्होंने टोटली इसको बोरो कहाँ से किया था भाई हमारे? हरक्यूलिस साहब ने कहाँ से लिया था? प्रिंस ऑफ़ पर्शिया से लिया था। पर्शियन ने सब सिंधु नाम दिया था ज़ेंद अवेस्ता की बुक में। ये सारी चीज़ें आपको कोरिलेट करके याद होनी चाहिए। चलिए अब एक पिछला जो वीडियो का क्वेश्चन है what is Vinaya Pitaka बताइए। और इसके कंटेंट क्या है? विनय पिटिका क्या है? एक बुद्धिस्ट टेक्स्ट है। त्रिपिटिका में से पहला पिटिका जो थी, त्रिपिटिका में विनय पिटिका थी। इसमें डिस क्या होते हैं इसके अंदर कंटेंट क्या होता था इसका चीज़ क्या मतलब क्या हमें पता चलता था इससे, क्या बताता है ये? आपको याद नहीं है? तो आज का मतलब मैं नहीं पढ़ा ठीक से। रिवाइज कर लीजिए, वैसे इसको सिंपल है। विनय पिटिका में डिसिप्लिन मेंटेन करने के बाद क्या डिसिप्लिन फॉलो करेंगे वो जो उनके भिक्षु या भिक्षुणी हैं, वो किस प्रकार से जीवन यापन करेंगे, क्या अपवाद होंगे उनके जीवन में कि कब ये इससे बाहर निकले कुछ और कर सकते हैं, वो उसको बताता है विनय पिटिका। त्रिपिटिका में अभिधम्म पिटिका, ये सब आपको पता होना चाहिए। और हाँ चलिए, क्या आपको पिछले वीडियो से कुछ जैन टेक्स्ट याद आ रहे हैं? ज़्यादा थे नहीं, दो थे, अगम, कल्पसूत्र, क्या होते थे वो? चलिए मैं आपके लिए छोड़ देता हूँ, आप चेक करिए कि दोनों टेक्स्ट क्या थे। और अगली बात आ गई सेक्रेड टेक्स्ट ऑफ़ पारसीज, ये तो इसी वीडियो का है, बताइए क्या है सेक्रेड टेक्स्ट ऑफ़ पारसीज जो हमने पढ़ा, सबसे पुरानी बुक भी मानी जाती है संस्कृत को, उसको कहीं कहीं। जैन अवस्था जिसमें सब सिंधु का जिक्र आता है, सरस्वती का जिक्र आता है, जैन अवस्था। और ये एक हाँ जूनागढ़ रॉक इंस्क्रिप्शन, फिर एक पिछले वीडियो का, का एक पॉइंट है, किसका था जूनागढ़ रॉक इंस्क्रिप्शन, क्यों इंपॉर्टेंट है ये याद करिए। ये रुद्रमन का था और इसमें चेस्ट संस्कृत यूज़ हुई थी, मतलब शुद्ध संस्कृत का इस्तेमाल किया गया था, इसलिए इंपॉर्टेंट है ये। अब भाई ये Brahmi script versus Kharosthi script, कई लोगों ने मेरा सवाल सही किया था जो मेरे पहले वीडियो में गलत लगता है। राइट टू लेफ्ट क्या होता है और लेफ्ट टू राइट क्या होता है बताइए, ये मैं आपके लिए छोड़ता हूँ। आगे चलिए, हमें अब अपना स्टोन एज स्टार्ट करनी है। तो देखिए एमसीक्यूज़ में इसमें भी डालता, पर क्योंकि टिप टॉपिक मिड टॉपिक्स हैं, जब हमारा पूरा जो पैलेोलिथिक न्यूलिथिक एज खत्म हो जाएगा तब हम एमसीक्यूज़ कर पाएंगे, क्योंकि अभी बीच में से मैं उतने दूंगा तो काफ़ी लंबा चलेगा, लेंदी है। तो अब टाइमलाइंस की बात करते हैं कि हमारी हिस्ट्री मूव कैसे करती है। देखिए पहले आता है लोअर पैलेोलिथिक, फिर medium middle palaeolithic, upper palaeolithic, तीनों पैलेोलिथिक एज में है जिसमें हम कोशिश करेंगे आज कवर करने की ये तीनों जोन। ज़्यादा इसमें कुछ हुआ नहीं, सबसे ज़्यादा हुआ न्यूलिथिक में और चैल्कोलिथिक में, और फिर अब हड़प्पा के बाद हमारी मॉडर्न, जिसे कहते हैं ना एंशियंट वाली अच्छी वाली थोड़ी हिस्ट्री स्टार्ट हो जाती है, पढ़ने में मज़ा आएगा। अभी थोड़ा बोरिंग सा है पर कोई बात नहीं। Two million B P before present से लेके आप छः हज़ार बी सी तक आप इसको कवर करेंगे हम। ये तीन पैलेोलिथिक मतलब क्या होता है? स्टोन एज, मतलब स्टोन, सॉरी, हाँ स्टोन एज। स्टोन एज में आपका स्टोन एज को प्री हिस्ट्री भी कहते थे, प्री हिस्टोरिकल टाइम्स। क्यों? जब किसी वहाँ पर कोई रिटर्न रिकॉर्ड नहीं है, जिस जिस युग की कोई रिटर्न हिस्ट्री नहीं होती है उसे हम कहते हैं प्री हिस्ट्री। हिस्ट्री मतलब इतिहास, इतिहास लिखित होता है, जो अलिखित इतिहास है उसे प्री हिस्ट्री कहते हैं। अगली बात है कि मानवता, मानव जो था भारत में सबसे पहले पचास हज़ार साल पहले मा, मानवता रहा करता था, और एक ही भारत देश में आज तक फॉसिल मिला है, होमिनॉइड फॉसिल। मुझे याद नहीं इसको हिंदी में क्या कहेंगे, इसको इंग्लिश में होमिनॉइड फॉसिल कहते हैं, जो कि नर्मदा वैली के पास मिला था, होमो इरेक्टस था।
ये रहा होमो इरेक्टस, तो होमो सेपियंस नहीं है, होमो इरेक्टस था। जो आप इवोल्यूशन जो बायोलॉजी में थोड़ा सा पढ़ेंगे तो आपको बताएंगे होमो इरेक्टस कौन सी साइज़ का था, मैं भी इसको ड्रॉ नहीं कर सकता। और कल्चर जो होता है हमारा वो बेस्ड होता है, जब हम हिस्टोरिकल कल्चर बताते हैं, पाषाण युग है, ये युग है, वो युग है, चैल्कोलिथिक एज है या फिर नियोलिथिक एज है, तो बेसिक फोकस होता है कि मेटल कौन सा है, किस मेटल का यूज़ करके वो वेपन बनाते हैं, उसको उसी युग का नाम दिया जाता है। स्टोन एज में आपके पत्थर के मेटल्स हुआ करते थे, कॉपर एज I, bronze as I, तो वेपन्स जो थे बेसिकली मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्योंकि लोग पकड़ पकड़ के जानवर वगैरह मार के खाते थे, तो वो वेपन्स बहुत इंपॉर्टेंट थे। तो स्टोन एज तीन तरह की थी, ओल्ड, मिडिल एंड न्यू। सबसे पहले हम इसी में जो हमारा पैलियोलिथिक है, ओल्ड स्टोन एज, इसकी, इसको शुरुआत करेंगे। मतलब पूरा पाषाण युग, स्टोन एज मतलब होता है पाषाण युग और पैलियोलिथिक एज मतलब होता है पूरा पाषाण युग। तो पूरा पाषाण युग में आपका पैलियोलिथिक कल्चर जो है वो कैसा था, वो लोअर पहले, सबसे पहले लोअर था, फिर मिडिल आया, फिर अपर आया। लोअर मतलब सबसे पुराना, फिर मिडिल, फिर अपर। तो होता क्या था कि सबसे पुराना जो होगा उसमें हाथ से लोग ऐसे ही हैंड एक्स यूज़ करते थे, हाथ का बना हुआ हथौड़ा, जिसकी तरह फोड़ फाड़ के कुछ बना दिया। जैसे ये देखिए इसमें कुछ ज़्यादा कलाकारी इसमें की नहीं हुई है, अब सब गौर से देखिए, ये है आपके लोअर पैलियोलिथिक के, मतलब सबसे पहले वाले जो आपका पूरा पाषाण युग था उसका है। हैंड एक्स मतलब हाथ से बने हुए वो उसका यूज़ करते थे, कुछ नुकीला वुकीला बना दिया। क्वार्ट्जाइट काफ़ी इजीली मिलता था उस टाइम में, उसको इजीली क्वार्ट्जाइट के मेटल को आप काफ़ी इजीली घस के कुछ बना सकते हैं नुकीला, तो इसलिए यहाँ पे क्वार्ट्जाइट बेसिकली यूज़ होता था पैलियोलिथिक लोअर में। हैंड एक्स क्लीवर इंडस्ट्री थी, इंडस्ट्री मतलब ये नहीं कि जैसे आज की इंडस्ट्री है, मतलब उस टाइम में लोग उसका यूज़ करते थे। फिर मिडिल में टूल्स सब फ्लेक्स पे बनने लग गए, एक चीज़ पे रख के दूसरी चीज़ तोड़ने लग गए वो, तो ज़्यादा बेटर तरीके से धारवार होने लग गई। और जो अपर आया उसमें वो फ्लेक्स पर ब्लेड्स पे बनाने लग गए, तो और बेहतर हथियार बनने लग गए। तो स्टार्ट करते हैं लोअर पैलियोलिथिक एज से, सबसे पुरानी वाली थी। Lower Palaeolithic age ice age के साथ कंपेयर करती है। आइस एज, आइस एज एक मूवी भी है, कार्टून मूवी, एनिमेशन आप देख सकते हैं, बहुत अच्छी मूवी है। उसमें आप जिससे कहते हैं ना शीत युग था उस समय में, तो काफ़ी ठंड रही होगी, ऑब्वियस सी बात है, बहुत ठंडा एरिया हुआ करता था पैलियोलिथिक एज में। उस टाइम में हैंड एक्सेस यूज़ होते थे, मैंने आपको बता दिया हैंड एक्सेस क्या होते हैं। कई सारी साइट्स थी, पहलगाम, बेलन वैली इलाहाबाद में थी, valley of Son river in Punjab, Mirzapur, इन जगह पे कई साइट्स मिली हैं जहाँ पर ये सब मिलता था। और सिंह, इसमें दो तीन साइट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे अतिराम पक्कम तमिलनाडु की, सिंघवी तलब नागपुर राजस्थान की, और एक केव है ये वाली आपकी बोरी केव, बोरी केव मध्य प्रदेश के पास है, भोपाल के पास, जिसमें सबसे पहले ह्यूमन सेटलमेंट इंडिया में कहीं थे, तो इससे पता लगता है बोरी केव से। बोरी केव कब थी? अपर पैलियोलिथिक एज में थी। क्या पता चलता है आदमी सबसे पहले ह्यूमन सेटलमेंट। और एक है पल्लवरम, फर्स्ट पैलियोलिथिक साइट, जो पहली पैलियोलिथिक साइट थी वो कहाँ मिली थी? पल्लवरम में। किसने ढूंढी थी? रॉबर्ट रूस। रॉबर्ट रूस नाम याद रख लीजिए, रॉबर्ट रूस, इसने पहली पैलियोलिथिक साइट्स खोजी थी कहाँ? पल्लवरम में। बोरी केव्स थी जिनमें पहला एविडेंस मिला था। दो चीज़ें याद रखिए। और एक और पॉइंट है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का हेड कौन था? अलेक्जेंडर कनिंघम।
अक्सर ये ऑप्शंस में आता है ये बंदा, डायरेक्टली नहीं आएगा, ये ऑप्शंस में आएगा फंसाने के लिए। चार नाम हो गए कि किसने डिसाइफर किया था, कोई और कनिंघम होगा उसके साथ इसको फंसा देगा, किसी लॉर्ड के साथ आपको डाल देगा, फंस जाएंगे उसमें। तो याद रखिए अलेक्जेंडर कनिंघम कौन था, एएसआई का पहला डायरेक्टर था। और मैंने आपको बताया क्वार्ट्जाइट टूल यूज होते थे। और रॉबर्ट रूस ने क्या ढूंढा था, पहला पैलियोलिथिक साइट ढूंढी थी जो कि पल जो कि पल्लवरम थी। बोरी केव में क्या है, पहला एविडेंस है ह्यूमन सेटलमेंट का पैलियोलिथिक एज का। ये हो गया इंपॉर्टेंट। चलिए जल्दी से आगे बढ़ते हैं मिडिल पैलियोलिथिक एज की तरफ। आपको याद रखना चलेगा ये सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं। अब मिडिल पैलियोलिथिक एज में आप हथियार को देखिए, हमने पहले ये हथियार देखे थे इनके लोअर पैलियोलिथिक वाले भी काफ़ी सिंपल से थे, कुछ नहीं था। पर इन्होंने फिर एक चीज़ के ऊपर रख के फिर ये देखिए क्या था, पल्लवरम पहली पैलियोलिथिक साइट थी जो हमें रॉबर्ट रूस ने ढूंढी थी। अलेक्जेंडर कनिंघम पहला एएसआई का डायरेक्टर था। बोरी केव में पहले ह्यूमन सेटलमेंट के एविडेंस मिलते हैं। अब देखिए मिडिल पैलियोलिथिक एज में क्या होता था, इन्होंने फ्लेक्स मतलब टुकड़े करके उसके ऊपर टूल डाल के बनाना सीख लिया, स्क्रैपर्स मेड ऑफ फ्लेक्स। तो देखिए यहाँ देखिए काफ़ी एक स्तर है, दूसरा स्तर है, तो तीन तरह के धारदार बन गए, दो दूसरे शेप दे दिया, शेप देखिए शेप दी हुई अच्छी अच्छी, तो ज़्यादा खतरनाक हो गया, अब इजीली मर जाएगा, थोड़ी और धार हो गई इसमें। तो मिडिल पैलियोलिथिक में क्या होता था, फ्लेक्स बनने लग गए थे। पहले हैंड एक्सिस हाथ ही से तोड़ तोड़ के बनाते थे, अब एक के ऊपर एक रख के तोड़ ताड़ के बनाना इन्होंने शुरू कर दिया था। तो ये आप देखिए धारदार, थोड़े ज़्यादा धार थे यहाँ, दो तीन धार एंगल बन गए इसमें, तो ईजिली चोट होती थी उससे, तो इंपॉर्टेंट है। अब देखिए मिडिल, ये जो थे मिडिल, मिडिल पैलियोलिथिक एज में, इसमें आपको कई प्लेसेस मिलते हैं, नर्मदा के आसपास या फिर आपको तुंगभद्रा नदी के आसपास कई सारे मिडिल पैलियोलिथिक एज के वो मिलते हैं बस्तियाँ। अब देखिए इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, तो अपर पैलियोलिथिक एज में सीधा घुस जाते हैं। ये कम ह्यूमिड थे, हमने बताया आपको आइस एज के साथ था दोनों। जब लोअर अपर पैलियोलिथिक एज आया तो मतलब ये समय खत्म होने लग गया, तब आइस एज का अंतिम फेज था, तो क्लाइमेट थोड़ा गर्म होने लग गया, तो इंसानों के जीने के लिए ज़्यादा सहूलियत होने लग गई, ठीक है। जो आपका शीत युग था वो समाप्त होने लग गया था। और इसी टाइम में केव और रॉक शेल्टर्स डेवलप होने लग गए थे ज़्यादा, कब, लोअर अपर पैलियोलिथिक में। इसलिए भीमबेटका केव जो बहुत इंपॉर्टेंट है आर्ट एंड कल्चर के हिसाब से, जो पहले सबूत मिलते हैं कहा जाता है उस टाइम में मिलते हैं भीमबेटका के, जो कि भोपाल के पास है। यहाँ पे एक्स, क्लीवर्स और ब्लेड्स का यूज़ हुआ था। तो अपर पैलियोलिथिक में क्या क्या यूज़ होता है, इसमें एक्स होते हैं, क्लीवर्स होते हैं, ब्लेड्स और स्क्रैपर्स का यूज़ होता है। जबकि पहले वाले में हैंड एक्सेस का यूज़ होता था, दूसरे में फ्लेक्स का यूज़ होने लग गया था, तीसरे में क्लीवर्स ब्लेड्स का भी यूज़ होने लग गया था। और पहला ह्यूमन जो मॉडर्न ह्यूमन है, जिसे हम होमोसेपियन कहते हैं, अपर पैलियोलिथिक एज में ही मिलता है, ठीक है। हमें कहा था कि वहाँ में होमो इरेक्टस मिला था, यहाँ पे आपको होमोसेपियन मिला, ठीक है। तो याद रखिएगा अपर पैलियोलिथिक में आपको मॉडर्न ह्यूमन मिला। चनिंगम कौन था, अलेक्जेंडर कनिंघम कौन था, पल्लवरम क्या था, पल्लवरम, और क्या क्या चेंज होते थे यूजिंग, और बॉडी केव क्या है, और सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। तो ये आपका मिडिल पैलियोलिथिक एज भी ऑलमोस्ट खत्म हो गया, ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं। I will try to make sure कि जो एक दो पॉइंट रह गए होंगे अगर कुछ, तो वो बाद में आपको ऐड ऑन किया जाएगा।
अब देखिए हमारा आज का ये लेक्चर यहीं ख़त्म होता है, क्योंकि आगे फिर आगे हमें जो न्यूलिथिक इसमें काफ़ी कुछ है तो मैं इसको लंबा नहीं खींचना चाहता, न्यूलिथिक अलग से करेंगे और पूरा उसको कवर करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहली बात है कि अगले वीडियो में क्या होगा, न्यूलिथिक और मेसोलिथिक एज हम ख़त्म करेंगे और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। और जिन लोगों को लगता है कि रेफरेंस के लिए क्या करना है, मैं फिर बताना चाहूँगा, आर एस शर्मा पढ़िए एन सी ई आर टी की, और नई वाली भी पढ़ लीजिए, काम चल जाएगा। ये वीडियो देखते रहिए तो आपको एन सी ई आर टी में ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ेगा, अदरवाइज़ पुरानी वाली तो बहुत बोरिंग है, नई वाली भी बोरिंग ही है, पर हम कोशिश करेंगे कि आपका पूरा पूरा इजी कर सकें आपके इसको पढ़ने के लिए। और अपना फीडबैक देते रहिए, आप जैसे जैसे फीडबैक देंगे हम इसको और इम्प्रूव करें। प्लीज़ अपना फीडबैक दें। और हाँ, PDF कई लोगों को स्लाइड की मांगी थी उन्होंने, ये आपको OnlyIAS से मिल जाएगा। और मैं कोशिश ज़रूर करूँगा कि ये पूरी की पूरी सीरीज सकूँ। कई लोग पूछ रहे हैं क्या Prelim से पहले हो जाएगा, ऑफकोर्स Prelim से पहले हो जाएगा और काफ़ी टाइम पहले हो जाएगा। So thank you guys, thank you very much for watching it and I look forward to your feedback. Thank you, thank you very much.